ये है दैनिक प्राहताकाल का डिजिटल एडिशन प्राहताकाल लाइफ राजिस्थान विधान सभा का बजट सत्र आज 3 जुलाई से शुरू हो गया है सत्र की शुरुवात में ही विपक्ष के सदस्यों ने जोर दार हंगामा शुरू कर दिया विपक्ष की मांग थी की सत्र का प्रारंब राजेपाल के अभिभाशन के साथ होना चाहिए जबकि आज ऐसा नहीं कराया गया नेताप्रतिपक्ष टिकाराम जुली ने कहा कि यह समविधान के नियमों का खुलेयाम उलंगन है टिकाराम जुली ने माईक बंध होने का भी आरोप लगाया उन्होंने कहा कि साल के पहले सत्र की शुरूआत राजेपाल के अभिभाशन से कराने का नियम है जबकि अभिभाशन नहीं कराया गया इस पर विपक्ष के सदस्यों ने समविधान बचाओ का नारा लगाते हुए जोरदार हंगामा किया दरसल विपक्ष के सदस्यों के हंगामा करने पर संसदिय कार्यमंत्री जोगाराम पटेल ने कहा कि सत्र की शुरूआत नियमों के तहत ही हुई है उन्होंने कहा कि यह दूसरा सत्र है जबकि पहला सत्र पुर्व में हो चुका है ऐसे में हर बार राजेपाल के अभिभाशन का नियम नहीं है इस पर नेता प्रतिपक्ष ने पूछा कि इस साल का पहला सत्र कब हुआ उसकी तारीख बता दीजिए इस पर स्पिकर वासु देव देवनानी ने कहा कि पहला सत्र दिसंबर में शुरू हुआ था जो कि जन्वरी तक चला स्पिकर के जवाब पर टिका राम जुली ने कहा कि दिसंबर 2023 में शुरू हुआ सत्र वर्ष 2024 का पहला सत्र कैसे हो गया हाला कि इसके बाद विपक्ष के सदस्यों को कोई जवाब नहीं दिया गया और सदन की कारेवाई आगे बढ़ा दी गई इस बीच नेता प्रतिपक्ष टिका रामजुली ने माईक बंद होने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि हम यहाँ पर समविधान बचाने आये हैं समविधान की हत्या नहीं होने देंगे लोगसभा में माईक बंद किये जा रहे थे और यहाँ पर मेरा माईक बंद किया गया है यह गलत हुआ है हाला कि टिका राम जुली के इस आरोप पर स्पिकर वासुदेव देवनानी ने कुछ नहीं किया महीं हंगामे के बीच विधानसभा अध्यक्ष ने विधानसभा की पांच विधानसभा की जानकारी दी है इसके साथ ही हाथरस की दुरघटना पर सदस्यों ने शोख व्यक्त किया फिलहाल विधानसभा चार जुलाई तक के लिए स्थगित कर दी गई है वहीं सत्र के प्रारंभ में बांसवाडा जिले के बागी दौरा विधानसभा से नौ निर्वाचित विधायक जैक्रिश्न पटेल को सदस्यों पद की शपत दिलाई गई